क्या अब Sachin Pilot के प्रचार में नजर नहीं आएगी सारा? विधानसभा चुनाव 2018 में कांग्रेस के बड़े नेताओं में शामिल Sachin Pilot के Tonk से चुनाव मैदान में उतरने के बाद राजस्थान की यह हॉट सीट बन गई थी। तब प्रचार प्रचार में देश के बड़े नेताओं के साथ Sara Pilot भी नजर आई थी। लेकिन राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में Tonk विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी Sachin Pilot ने रिटर्निंग अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत किए गए नामांकन में खुद को तलाकशुदा दर्शाया है। Sachin Pilot ने मंगलवार को पर्चे के साथ दाखिल किए शपथ पत्र में इसका उल्लेख किया है। ऐसे में बड़ा सवाल यह खड़ा हो गया है कि क्या सारा अब भी उनके प्रचार प्रसार में आएगी। बेटों का लिखा नाम Sachin Pilot ने नामांकन पत्र में अपने बेटे आर्यन और विहान का नाम दर्शाया है। ऐसे में उनके विधानसभा क्षेत्र में चर्चा का विषय बन गया है। 19 साल पहले हुई थी शादी। पायलट की शादी 19 साल पहले Sara Pilot से हुई थी। पायलट की ओर से पेश किए शपथ पत्र के बाद दोनों के तलाक की हकीकत सामने आई है। हालांकि इसको लेकर लोगों में चर्चा का विषय भी बना हुआ है। हालांकि इस शपथ पत्र से पहले ये जानकारी कभी सार्वजनिक नहीं हुई थी। हालांकि बीच-बीच में कई बार दोनों के बीच रिश्तों में अनबन की खबरें आई थी, लेकिन आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हो पाई थी। अब पायलट के शपथ पत्र से अब इस पर मुहर लग गई है। जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम की बेटी है सारा। सारा जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला की बेटी है। उनकी शादी 2004 में हुई थी। उनके दो बच्चे आर्यन एवं विहान हैं। पायलट ने Tonk में दूसरी बार प्रत्याशी के रूप में भरा पर्चा। Tonk विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी Sachin Pilot ने मंगलवार दोपहर को नामांकन भरा। सिविल लाइन क्षेत्र में बनाए गए आरओ कार्यालय में रिटर्निंग अधिकारी के समक्ष नामांकन प्रस्तुत किया। इस मौके पर उनके समर्थकों की भीड़ भी उमड़ी। इससे पहले सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे से भूतेश्वर महादेव मंदिर से पायलट की नामांकन रैली रवाना हुई। उन्होंने मंदिर में पूजा अर्चना कर जीत की कामना की। इसके बाद वे कैंटर में सवार होकर समर्थकों के साथ रवाना हुए। इस मौके पर बैंडबाजे की धुनों पर समर्थक उनके समर्थन में नारे लगाते चल रहे थे। रैली बड़ा कुआं, मुख्य बाजार, घंटाघर, कलेक्ट्रेट, पटेल सर्कल तक पहुंची। वहां से पैदल चलकर आरओ कार्यालय तक पहुंचे। सवा दो बजे बाद दाखिल किया नामांकन। पायलट ने रिटर्निंग अधिकारी के समक्ष दोपहर करीब सवा दो बजे बाद नामांकन दाखिल किया। उनके समर्थकों को निर्धारित बैरिकेडिंग के बाहर ही रोक दिया गया। सिर्फ प्रस्ताव ही उनके साथ नजर आए। Tonk में दूसरा मौका है जब उन्होंने दूसरी बार नामांकन दाखिल किया।
सूत्र बताते हैं, सचिन और सारा के बीच पति पत्नी का रिश्ता खत्म हुआ है, लेकिन एक आपसी सहमति के साथ एक ही छत के नीचे अभी भी रह रहे हैं और साथ ही रहेंगे। Sara Pilot सचिन के लिए बच्चों के साथ प्रचार करती भी नजर आएंगी। दोनों ने तलाक के मामले बहुत ही समझदारी से काम लिया और बिना किसी अनबन की खबर के अलग हो गए।